नमस्कार, आप देख रहे हैं GOV News. तो दोस्तों, वक्त हो गया है दोपहर की बड़ी खबर को जानने का। तो उससे पहले अगर आपने अभी तक GOV News को सब्सक्राइब नहीं किया है तो जल्दी से जाकर GOV News को सब्सक्राइब करके ऑल नोटिफिकेशन बेल को ऑन कर दीजिए।
देश मना रहा है बहत्तरवां गणतंत्र दिवस। PM Modi, अमित शाह ने देशवासियों को दी बधाई। जी हां, देश मंगलवार को अपना बहत्तरवां गणतंत्र दिवस मना रहा है। corona से जुड़ी हुई गाइडलाइंस का पालन करते हुए राजपथ पर ऐतिहासिक परेड निकाली जाएगी। corona संकट के चलते इस बार परेड का कार्यक्रम छोटा रखा गया है। इस दौरान देश की सेनाएं अपनी ताकत का प्रदर्शन करेंगी। इस बार राफेल लड़ाकू विमान भी गणतंत्र दिवस परेड का हिस्सा बनेगा। गणतंत्र दिवस के मौके पर इस बार कोई बाहरी अतिथि मौजूद नहीं होगा। corona काल के चलते इस बार ऐसा नहीं हुआ। ब्रिटिश प्रधानमंत्री बोरिस जॉनसन को न्योता दिया गया था, लेकिन लंदन में corona की स्थिति को देखते हुए उन्होंने अपना दौरा रद्द कर दिया। प्रधानमंत्री narendra modi ने देशवासियों को गणतंत्र दिवस की बधाई दी। PM Modi ने अपने ट्वीट में लिखा कि देशवासियों को गणतंत्र दिवस की ढेरों शुभकामनाएं। जय हिंद। पद्म पुरस्कार का ऐलान, शिंजो आबे, एसपी सुब्रमण्यम को पद्म विभूषण तो रामविलास पासवान, सुमित्रा महाजन को मिला पद्म भूषण। जी हां, देश में मंगलवार को गणतंत्र दिवस मनाया जा रहा है। इससे पहले देश के सर्वोच्च पुरस्कारों पद्म अवार्ड की घोषणा केंद्र की मोदी सरकार ने कर दी है। इस अवार्ड में पद्म विभूषण, पद्म भूषण सहित पद्मश्री इन तीन श्रेणियों के तहत पुरस्कार दिया जाता है। बहत्तरवें गणतंत्र दिवस से पहले मोदी सरकार ने सम्मानित होने वाले दिग्गजों के नाम की घोषणा की है, जिसमें जापान के पूर्व पीएम शिंजो आबे, एसपी बाला सुब्रमण्यम को पद्म विभूषण पुरस्कार दिया गया है, जबकि पूर्व केंद्रीय मंत्री और दिवंगत रामविलास पासवान और लोकसभा की पूर्व स्पीकर सुमित्रा महाजन को पद्म भूषण अवार्ड दिया गया है। आपको बता दें कि केंद्र द्वारा घोषित नामों में इस साल 119 लोगों का समावेश है। सात महीने बाद दस हजार से कम आए नए corona के केस, अब तक 20 लाख लोगों को लगी वैक्सीन। जी हां, भारत में सात महीने बाद corona संक्रमितों की संख्या में गिरावट दर्ज की गई है। पाँच जून के बाद आज दस हजार से कम corona के नए केस आए हैं। पिछले 24 घंटों में 9,102 नए corona के केस सामने आए और 117 लोगों ने अपनी जान गंवा दी है। बीते दिनों 15,901 लोग corona से ठीक भी हो गए हैं। लगातार पांचवें दिन 15,000 से कम और सात महीने बाद 10,000 से कम corona के मामले दर्ज किए गए हैं। आपको बता दें कि स्वास्थ्य मंत्रालय के ताज़ा आंकड़ों के अनुसार अब देश में corona के कुल मामले बढ़कर एक करोड़ छः लाख छिहत्तर हज़ार आठ सौ अड़तीस हो गए हैं, जबकि कुल एक लाख तिरपन हज़ार पाँच सौ सत्तासी लोगों की जान जा चुकी है। एक करोड़ तीन लाख पैंतालीस हज़ार लोग corona को मात देकर ठीक भी हो चुके हैं। देश में अब एक्टिव केस की संख्या घटकर एक लाख सतहत्तर हज़ार हो गई है, जिनका भी इलाज चल रहा है।
इलेक्शन कमीशन की प्लानिंग, अब वोट डालने के लिए नहीं जाना पड़ेगा अपने गांव, कहीं से भी कर सकेंगे मतदान। जी हां, लोकसभा और विधानसभा चुनाव में अपना वोट डालने के लिए लोग अपने अपने गांव की ओर प्रस्थान करते हैं। जहां पर इन लोगों का वोटर लिस्ट में नाम है वहां पर ये मतदान करते हैं। वोटिंग करने के लिए अपना काम छोड़कर अपने गांव या फिर शहर जाते हैं। इस दौरान उनको कई प्रकार की परेशानियों का सामना करना पड़ता है। अब चुनाव आयोग एक ऐसी योजना पर काम कर रही है जिसमें कहीं भी पोलिंग बूथ पर जाकर अपना वोट डाल सकेंगे। चुनाव आयोग ने इस प्रोजेक्ट को रिमोट वोटिंग का नाम दिया है। इसके लिए जल्द ही देश भर में मॉक ट्रायल की शुरुआत की जा सकती है। राष्ट्रीय मतदाता दिवस के मौके पर मुख्य चुनाव आयुक्त सुनील अरोड़ा ने बताया कि लोगों को देश में किसी भी मतदान केंद्र पर जाकर वोट देने की योजना शुरू करने पर चुनाव आयोग काम कर रहा है। रिमोट वोटिंग के प्रोजेक्ट का जल्द ही मॉक ट्रायल भी शुरू होगा। टीकरी बॉर्डर से किसानों की ट्रैक्टर रैली दिल्ली में दाखिल, देखती रह गई पुलिस। जी हां, टीकरी बॉर्डर पर बैरिकेडिंग तोड़ने के बाद किसानों की ट्रैक्टर रैली दिल्ली में प्रवेश कर गई है। इससे पहले सिंधु बॉर्डर पर भी कुछ ऐसा ही नज़ारा देखने को मिला था। टीकरी बॉर्डर की rally T T U, Shahabad, S B dairy Darwana, Bawana T point, Kanjhawala Chowk, Khardaula toll plaza की ओर बढ़ेगी। इससे पहले किसानों की ओर से दिल्ली पुलिस की बैरिकेडिंग तोड़ी और झड़पों की भी सूचना मिली है। उसके बाद भी दिल्ली पुलिस किसानों को दिल्ली में एंट्री करने से नहीं रोक सकी। आपको बता दें कि किसानों को दिल्ली में प्रवेश करने की इजाज़त गणतंत्र दिवस के आधिकारिक परेड खत्म होने के बाद मिली थी, लेकिन पहले सिंधु बॉर्डर, उसके बाद टीकरी बॉर्डर से किसान संगठन दिल्ली में प्रवेश कर चुके हैं।